हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं POOJA GUPTA अगेन आप लोग का वेलकम करती हूँ अपने YouTube channel STYLE OF STREE में। सो, आज की जो मैं अपडेट देने जा रही हूँ आपको बहुत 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 इंटरेस्टिंग है। कि अपडेट है वो ये है कि आ, मुझे शादी में जाना है, ये तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है। तो जैसे जैसे डेट नज़दीक आ रही है, जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो मैं भूल गई थी अब वो लेने का समय आ गया है, क्योंकि शादियों की शॉपिंग तो शादी के लास्ट तक भी कंप्लीट नहीं होती है। तो सबसे पहले मैंने सोचा कि मैं पहले अपना कंप्लीट कर लूँ, जो अभी तक मैंने अपनी तैयारी नहीं की थी, लेकिन दीदी के सपोर्ट से मैंने अपना भी पैकिंग कर लिया है। कुछ सामान बचे हुए हैं और बाकी बहुत सारे सामान बिखरे हुए हैं जो कि मैं भी आपको दिखाती हूँ। उससे पहले मैं बता दूं कि आज का जो शाम का नाश्ता था ना वो बहुत बहुत मस्त था। आज रात को बनने वाला है दाल मखनी, जो कि बहुत बहुत टेस्टी बनाता है भाई, और उसके बाद बनेगा जीरा राइस और हम सब मिलके खाएंगे, हम राजविया दीदी, अनिका, डॉक्टर साहब, भाई। तो कैसा अभी तो बना नहीं है और अभी बनने की तैयारी करेंगे, लेकिन उसके पहले मैंने सोचा कुछ सामान जो बहुत सारा बिखरा हुआ है उसको समेट ले। और तो मैंने सोचा कि क्यों ना दोस्तों को भी दिखाया जाए कि मैं क्या-क्या पैक कर रही हूँ और क्या-क्या पैक हो चुका है। तो देर किस बात की, चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मैंने अभी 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 तक क्या-क्या पैकिंग की है और क्या-क्या बचा हुआ है। तो चलिए फटाफट मैं आपको दिखाती हूँ। सो गाइस सॉरी, क्योंकि थोड़ा सा रूम का जो हुलिया है वो कुछ ठीक नहीं है। और चलिए मैं बताती हूँ फटाफट। ये है मेरे, आ, मैं जो शादी में लहंगा पहनूंगी, और उसके बगल में वो जो रखा है वो है मेरा लिस्ट, जो भी चीज़ें बची हुई हैं मैंने उसको, आ, उसका लिस्ट बनाया हुआ है, जिससे कि वो मुझसे भूले ना और मैं भूलूँ तो उसको देख के मुझे याद आ जाए। सेकंड कि मैंने ये चूड़ी केस रख लिया है, जिसमें मैंने एक साथ सारी साड़ियों की चूड़ियाँ और जो भी मुझे साड़ियाँ वियर करनी है उनका सेट है। उसमें मैंने एक दो इयररिंग भी डाला है फ़िलहाल अभी के लिए, लेकिन मैं उसको अलग अलग से पैक करूँगी। उसके बाद ये मेरी ग्रीन कलर की साड़ी है, जिसमें ग्रीन और येलो कलर की है। इसको मैं पहनूंगी शादी के रात में पहनूंगी। उसके बाद ये मेरी बनारसी साड़ी का ब्लाउज़ है, और ये मेरी शादी में मेरी माँ ने दिया था, क्योंकि हमारे यहाँ बनारस में क्या होता है कि जब शादी होती है तो बेटी को एक बनारसी साड़ी तो ज़रूर देते हैं माँ बाप, तो वैसे ही मेरे माँ माँ ने दिया था मुझे। और ये साड़ी मेरी ससुराल से आया था, जिसको मैंने अभी तक एक बार भी नहीं वियर किया है। ये मैंने सोचा क्यों ना इसका उद्घाटन भी शुभ मुहूर्त पे कर लिया जाए, तो मैं इसको किसी फंक्शन में पहनूंगी। किस फंक्शन में पहनूंगी ये अभी डिसाइडेड नहीं है गाइस।
और ये आप देख रहे हैं, ये जो लहंगा रखा हुआ है, ये मेरी छोटी का लहंगा है। ये उसने इंगेजमेंट में पहना था तो वो मेरे पास ही था। तो उसने बोला कि दी लेती आना और ये है चुनरी जो कि उसकी सासू माँ ने उसे पहनाई थी। तो ये तो छोटी का है सारा और बाकी इधर है मेरा और ये है मेरा बैग, पहले से एक बैग पैक हो गया है। उसमें है डेली वियर के कपड़े हैं तो गाइस उसमें बहुत इंटरेस्ट नहीं आएगा आपको। हाँ उसमें एक बनारसी साड़ी है जो कि मैं पहनूँगी रिसेप्शन के दिन तो वो भी मैं आपको बाद में दिखाऊँगी। सो, ये रहा और मुझे सो, फ़िलहाल के लिए ये है गाइस अपडेट और बाकी चीज़ें तो मैं घर चल के आपको दिखाऊँगी छोटी ने क्या क्या लिया है और क्या क्या भी बचा हुआ है उसका लेने को। सो गाइस आपने देखा ये सारा सामान कैसे फैला हुआ है। खैर कोई नहीं आ, इतना तो चलता है। तो आ, मेरी ऑलमोस्ट हो चुकी है तैयारी। जो भी साड़ियाँ हैं उनके सारे सेट्स लग चुके हैं ज्वेलरी तैयार हो चुकी है। सो, अभी का जो है अभी हम लोग जा रहे हैं डिनर बनाने जिसमें मेरे को बहुत थोड़ा काम करना है केवल भाई की सारी तैयारी करके भाई को देना है और आज का डिनर जो है भाई ही बना रहा है क्योंकि भाई जब भी आता है वो मेरे लिए मेरा फेवरेट चिली पनीर बनाता है। बट इस टाइम चिली पनीर नहीं इस टाइम बना रहा है वो डॉक्टर साहब का फेवरेट दाल मखनी। सो, चलिए देखते हैं भाई कैसे कैसे बना रहा है और उसकी क्या रेसिपी है। आपको भी बताऊंगी और मैं खुद भी जानूंगी क्योंकि मुझे बहुत पसंद है और भाई आता ही नहीं है उसको इतना फोर्स करना पड़ता है कि भाई प्लीज़ आ जाओ प्लीज़ आ जाओ तो जाके वो आता है। तो इससे अच्छा कॉपी कर लिया करूँगी इस वीडियो के माध्यम से। तो अगर आप सो चलिए चलते हैं देर किस बात की देखते हैं कैसे बना रहा है भाई दाल मखनी। तो यहाँ पे चल रही है थोड़ी सी पागलपंती तो है तो मैंने सोचा आप लोग भी शामिल हो जाएं।
और मुझे छोड़कर जो
तुम जाओगे बड़ा तुम जाओगे जो तुम जाओगे।
और मुझे छोड़कर जो तुम जाओगे बड़ा
पछताओगे बड़ा पछताओगे।
बड़ा पछताओगे
ओए। तो यहाँ पे जो है गाने की
मुझसे जो नजरें लगाने लगे
चुराने लगे बेबी। मुझ लगे हो लगता है कि
और गली जाने लगे हो ख्वाब जो देखे। बस उसकी लिरिक्स भूल गई और लिरिक्स भूल गई।
हम दोनों ने मिलके दी के हो। अब मैं मुझे भी नहीं आता ये सॉन्ग।
मतलब मेरे को आते हैं लेकिन लिरिक्स का बहुत दिनों भूल गए ना, बहुत पहले ये गाना गाया था।
चलो कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं।
हाँ।
बनाने चलो यार।
आने दो रास्ता को।
छोटा सा छोटी सी आशा
मैं आज तू ऐसे फूल बगिया में महके हैं जैसे बादलों की मैं ओढ़ो चुनरिया, महक जाऊँ मैं बन के पवरिया, अपनी छोटी मैं बाँध लूँ दुनिया।
हम्म।
दिल है छोटा सा,
दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की, भोली सी आशा।
मस्ती भरे भोली सी आशा।
Very good very good baby, बहुत सुंदर गाया, बहुत सुंदर। तो ये है राजमा जिसको पहले ही भिगो के हम लोगों ने गर्म पानी में रख दिया था और जिसके साथ राजमा और वो खड़ी उड़द है, उड़द की दाल है। और ये है पेस्ट टमाटर का और मिर्चे का। तो अब हम लोगों ने इसमें बनाना है हम लोग को जीरा राइस और इसमें बनाना है दाल मखनी। तो चलिए सीखते हैं भैया कैसा बनाता है, कैसे बनाता है। तो इसमें मैंने घी और जीरा डाल दिया है जीरा राइस के लिए। और इसमें जो है भाई ने जो पानी में बॉईल किया था उस पानी के साथ ही राजमे को और उसको दाल को डाल दिया है। अब डाल रहा है दो बड़ा इलायची और टमाटर और मिर्ची का पेस्ट। और इसके बाद क्या करोगे?
वो सीटी लगेगा।
हाँ, तो आप इसको बंद कर देंगे और इसमें छः सीटी लगेगी। छः सीटी के बाद आप इसको बंद कर दोगे मीडियम फ्लेम पर। अब हम मैं चलती हूँ इसमें चावल डालने। और इसके बाद ये थोड़ा सा रेड चिली पाउडर डाला हुआ है और उसके बाद हम बटर डालेंगे। मैं बटर डालना भूल गई थी तो अब बटर डाला है अच्छे क्वांटिटी में और फिर इसको बंद कर देंगे। छः विजल्स के लिए इसको छोड़ देंगे। तो जीरा राइस भी कुक होने के लिए तैयार हो गया है। जीरा राइस में एक विसल लगाना है और अपना जो दाल मखनी में सिक्स विजल्स लगाना है। तो वेट करते हैं अभी। इसमें सिक्स विजल लग चुकी है। उसके बाद ये है मथनी और इससे हम लोग इसको मथेंगे बहुत अच्छे तरीके से। ये देखिए गाइस, मथनी की सहायता से कितने अच्छे से मैंने इसको मथा हुआ है। बहुत अच्छा स्मेल है इसका। और ये है मथनी से मथने के बाद ये देखिए कितना खूबसूरत तरीके से दाल अच्छे से मथ गए। हम लोगों ने इसको फ्राई किया है बटर से, धनिया पत्ता से और कसूरी मेथी से। उसके बाद आ, मैंने ये दाल डाल दिया है और लहसुन और मिर्ची का पेस्ट डाल दिया है थोड़ा सा टेस्ट के लिए। सो, ये लगभग बन चुका है। तो चलते हैं दीदी के यहाँ और देखते हैं वहाँ पे क्या तैयारी है। सो, यहाँ पे हम लोग दाल मखनी और चावल ले आए हैं और पूजा ने बनाया था आलू फ्राई, जो कि ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। और इसने बनाया है रोटी और इसके साथ है ये सलाद। तो अब टेस्ट करते हैं, तो देखते हैं कैसा बना हुआ है सारा कुछ। हाँ दी, भूख लगी है?
आपको? तो चलिए फिर खाते हैं।
बहुत ज़्यादा।
तो चलिए भैया ने टेस्ट कर लिया है पहली बाइट और पूछते हैं कैसा बना है। भैया बताओ।
बहुत अच्छा।
इधर।
कौन से भैया को पूछ रही है?
बहुत अच्छा बना है।
बहुत अच्छा बना।
हाँ तो भैया ने अपना फीडबैक दे दिया है तो इसके साथ ही हम लोग आगे बढ़ते हैं कि बाकी से नहीं पूछा जाएगा।
अरे मम्मी गद्दा क्यों नहीं है? मेरा हाइट तो नीचे हो गया।
तो बाकी भी कह रहे हैं अच्छा बना हुआ है। तो
Hash tag hash tag dal makhani.
Hash tag dal makhani. तो चलिए स्टार्ट करते क्योंकि अब लग गया बहुत इससे भूख। तो हम लोग डिनर के बाद मिलते हैं आपसे। सो, हम लोगों ने खाना खा लिया। ये देखिए दाल मखनी एक भी नहीं बची है। अब मैं चल रही हूँ फटाफट बर्तन साफ़ करने। तो बर्तन साफ़ करने के बाद मैं आपसे मिलती हूँ गाइस तो यहाँ पे चल रही है मस्ती। सारे काम ख़त्म हो चुके हैं। खा लिया सारी सफ़ाई हो गई। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरीके से मस्ती की जा रही है। आज पूरी मूड में है मामा आया है सुबह से लेके अभी तक।
आओ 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 चलो आओ। आइए आइए।
बस मामा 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 के साथ है।
डॉक्टर आइए।
सो, अब इसी के साथ मैं आज के ब्लॉग को यहीं एंड करती हूँ। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करिएगा गाइस। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय बाय।
बाय।
Bye.
Subscribe.
Bye. Bye.